वेलकम बाइक में चैनल आज हम घुमने के लिए पावड़ा जा आ रहे हैं वहाँ नदी के बीच में एक मंदीर है जहां साध्धार है तो बने रहे हैं विद्यो के अंद तक देखते हैं बीच में अपावड़ा जा आ आपक देखते हैं पावड़ा जो फरस गाओं के अंदर बड़े डोंगर उसके अंदर है एक पावड़ा फरस गाओं से करीब अंद पड़ता है 35 किलो मीटर आज आपन आए हैं पावड़ा जहां साध्धार देखने को मिलेगा तो गाई बने रहे हैं विद्यो के अंद तक पावड़ा जो फिछे मंदिर अपन दिखात में साथ आगे घूंते हैं और यहां केदभूट कहानी के बारे में जानते हैं तो गाई से जो एक बंदिर है नदी के बीच में देखे होगे सीन और एक धर्षीन है जहां एक गों है और यहां कर कहानी यह बोलता है बोला जाता है कि पहले जमाना में शीवगान यहां नहां पर थे मतलब जब मरंदिर नहीं बना था तो यहां एक खलबा करके था उसको एक दिन वह मछली पकंड़ी बजा रात आ रहा थ तो उसको सीवगान लिए तो उनसे वर्दान प्राप्त हुआ कि मतर वर्दान मांगा वह तो वोबला कि मचली आ बोलने साथ जाय बोल का देखे है इस पावड़ का नदी तो बीच में सोड दिखाओंगा जो साथ भाग मे और यहां का सीन देखो गाइस अच्छा है और नदी के बीच में मंदीर है तो गाइस ते पीछे देख रहो है यह मंदीर यह नदी के बीच में बना है और विखा रहाँ अगे तो गाइस यहां भीया को थोड़ा मंदीर के बारे में पूछते हैं पावडा मंदीर के बारे में बताइए भीया हाई शादार मंदीर बोला जाता है इसके आफ यहां यहां दूर अता है इदरर की बहुत पानी जाता है इंचाय चाहिंच तो इसमें नहीं यह करने इसमें पूर में भूद बड़ा कर आता ऋतना धिया कितना चल रहता है यहां सदर मंन्दिर अब। जो गंगा प्यत्रकरने आते हैं जो भी आते हैं यहां बहुत लोग हर दिन पांस我在 यहां पिकनिक स्पोर्ट के लिए भी फेमस है और यहां भी इनादिक बीच में वो मंदिर बना है आप पिकनिक स्पोर्ट के लिए आसकते हो यहां बहुत मास्कीन है हुआ है मंदिर का निर्माण 1986 में किया गया था गैस पानी गीर रहा है इस कारण अच्छा से वीडियो नी बन पाया तो गैस यहां के यूज कैसे लगाना बताना और पसंद आया तो वीडियो लाइप करना सब्सक्राइब करना